अब हलो दोस्तों आज किस वीडियों हम लोग ब्रांच एप में अपना लॉन री-पैमेंट कैसे करें उसके बारे में बाथ करेंगे तो चलिए हम लोग अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं तो सबसे पहले हमें जाना है प्लेट्टोर में प्लेट्टोर में गया यह तो दोस्तों देखिए ब्रांच आपका प्लेस्टोर में मिल जाएगा अगर इंस्टाल नहीं तो इंस्टाल कर लिजेगा तो मेरा अलेडी इंस्टाल है तो मैं इस पे क्लिक करता हूं ओपन पे क्लिक किया क्लिक करने के बाद देखिएगा कुछ ऐसा अपका इंटरफेस खुलेगा ऐसा खुलने के बाद देखिएगा यहाँ पर तीन आप्षिन दे रख्ये हुए है हो लोउन्स इन्वाइट तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो लोन है वह 2560 रुपया रिपेयमें करना है ठीक है तो मैं लोन के आप्षिन में क्लिक करता हूँ क्लिक करता हूँ इसके बाद देखिएगा पेयमेंट में क्लिक करने के बाद दिखिए यह दे रखा हूँ है Next Amount due 256 पर Total due 256 पर तो मैं तो मैंने टोटल due 256 में क्लिक किया ओकी इसके बाद कांटीक में क्लिक करेंगे कांटीन में क्लिक करने के बाद देखिए बोला सम मेट सम मेट में क्लिक करेंगे कि अब इस अब अब क्लिक करने के बाद कि यह देरा हुआ है कि फोन नमर आपको कर रहा है तो प्रोशीट टू पेमेंट में क्लिक करेंगे अब इतने आफ़से रखे लिए गूबल पे से पेटियम से या फोन पे से कर सकते हैं या फिर नेट बैंकिंग या कार्ट से तो मैं क मैं पेटियम से कर गा हुए मैंने क्लिक किया वेरिफाइए कि करेंगे तो यह बिए प्रेमेंट रिक्वेस्टita से टू भेजी गयी है पेए प्रेमियाश्ट मैं यहा मिनिमायश करेंगे minimize करने के बाद देखेगा payment request वेजी गई है तो paytm में जाएंगे click करेंगे paytm में click करने के बाद मैं अपना password डालना पास्वर्ड डालने के बाद देखेगा यह आ रहा है पे 2576 रुपर तो मैं पे में क्लिक करूँगा पे में क्लिक करने के बाद देखेगा अपना पोर्ट डालूगा तो दोस्तो मेरा आलरेडी अदेज्ट संब्सक्राइब करें चुका है अगर आप डोगों को हमाना वीडियो अच्छा लाग हो तो वीडियो को लाइक शेयर और वीडियो के कमेंट सिक्समें कमेंट जरू किजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरू किजिएगा थेंक्यू